हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, जल संभर की व्याख्या कीजिए। जल संभर प्रबंधन से आप क्या समझते हैं? उपयुक्त उदाहरण देते हुए भारत में जल संसाधन प्रबंधन में इसके महत्व की चर्चा कीजिए। Explain what a watershed do you understand by watershed management? Give suitable example. Discuss its significance in water resource management in India. Question क्या है, वाटर शेड क्या है और वाटर शेड प्रबंधन क्या है? भारत में जल के संरक्षण के लिए वाटर शेड प्रबंधन का क्या महत्व है? हमारा क्वेश्चन तीन हिस्सों में बंटता है। अगर हम इंट्रोडक्शन दें तो हम जल संभर की परिभाषा लिख सकते हैं, वाटर शेड की परिभाषा लिख सकते हैं। जल संभर एक ऐसा भौगोलिक क्षेत्र होता है जिससे प्रवाहित होकर जल एक सार्वभौम निकाय, जलधारा, नदी, झील, सागर में अपवाहित होता है। अर्थात हम अगर सामान्य भाषा में लिखें कि अगर मान के चलो मान के चलो ये हमारा घर है, ये बारिश होती है यहाँ से और बारिश का पानी नीचे धरती में आकर गिरता है, ये प्रवाहित होकर नाली के माध्यम से कहाँ चला जाता है, जोहड़ में या तालाब में, नदी में। अगर यहाँ पर एक बड़ा सा गड्ढा या बड़ा सा क्षेत्र बना दें तो ये भर जाता है, जिसका प्रयोग हम अपने निजी कामों में कर सकते हैं। यही वाटर शेड है और यही ऐसा क्षेत्र है जहाँ से जल प्रवाहित होकर, जिसके माध्यम से जल प्रवाहित होकर एक सार्वजनिक निकाय, जलीय निकाय जैसे नदी, नाला, झील, सागर में प्रवाहित होता है। जल संभर सीमा जल प्रवाह को पृथक करने वाले जलधारा चैनलों के चारों ओर विद्यमान स्रोत कट की रेखा का अनुसरण करती है। ये जल प्रवाह मूल रूप से वर्षा जल, भूजल और हिम के पिघलने से निर्मित जल के रूप में हो सकते हैं और भूमि के उस निचले और निम्नतम बिंदु पर मिलते हैं जहां जल संभर से बाहर की ओर जल प्रवाहित होता है। तालाब के संदर्भ में जल संभर कुछ हेक्टेयर तक सीमित हो सकता है, जबकि नदियों के संदर्भ में यह सैकड़ों वर्ग किलोमीटर तक विस्तृत हो सकता है। अगर अगर जल संभर की दूसरी परिभाषा देखें, मान के चलें जल संभर वो होता है, मतलब अगर जलीय निकाय का कोई भी स्रोत है उसके जल का प्रभाव कितने क्षेत्रों पर पड़ता है। इसने कहा कि तालाब के संदर्भ में जल संभर कुछ हेक्टेयर तक सीमित हो सकता है। ये तालाब है, इसका जल संभर ये जो इसके पास का जो भूमि वाला हिस्सा है इस पर भी तालाब के जल का प्रभाव पड़ेगा, लेकिन नदी है यहाँ पर भी इससे जल संभर जो क्षेत्र है वो ज़्यादा होगा।
अगर हम देखें जल संभर प्रबंधन क्या होता है, जल संभर प्रबंधन क्या होता है? जल संभर प्रबंधन पृष्ठीय जल और भूजल संसाधनों के कुशल प्रबंधन और जल संरक्षण को संदर्भित करता है। जल संभर प्रबंधन क्या होता है? अगर वर्षा का पानी हो, पानी बहने से रोकना, व्यर्थ बहने से रोकना तथा भूजल के संसाधनों का कुशलतापूर्वक प्रबंधन और संरक्षण को संदर्भित करता है। इसके अतिरिक्त प्रवाहित जल को रोकना और विभिन्न विधियों जैसे अंतःस्रवण टैंकों, पुनर्भरण कुओं आदि के माध्यम से भूजल का संचयन एवं पुनर्भरण सम्मिलित है। तथापि व्यापक अर्थों में जल संभरण प्रबंधन के अंतर्गत सभी संसाधनों, चाहे वो प्राकृतिक हो जिसमें भूमि, जल, पौधे, प्राणी और या मानवीय हो, जल संभरण यानी गड्ढे, तालाब का संरक्षण और पुनरुत्पादन और विवेकपूर्ण उपयोग को संदर्भित करता है। कहने का मतलब क्या है? जल संभरण प्रबंधन क्या होता है? जल का संग्रहण करना, चाहे वो तालाब में करें, चाहे गड्ढे में करें, चाहे पक्के जो हमारे अवसंरचना उसके निर्माण के द्वारा करें और उसको संशोधित करना, फिर उसका अपने निजी यूज में करना, निजी यूज में उपयोग करना क्या कहलाता है? जल संभर संभर प्रबंधन कहलाता है। भारत में जल संभर प्रबंधन का क्या महत्व है? मतलब क्या कहते हैं कि भारत में जल के संरक्षण का क्या महत्व है? इसका महत्व हम तभी कर सकते हैं अगर हम भारत में जलीय स्थिति का कोई फैक्ट दे सकते हैं। जिस प्रकार नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई थी कि 2020 तक भारत के 21 बड़े शहर जिसमें बम्बई, दिल्ली का जो भूमि जल स्तर है वो शून्य तक पहुँच जाएगा। एक रिपोर्ट और थी, भारत में 60 प्रतिशत लोग अति गंभीर से गंभीर जलीय साफ जल की उपलब्धता से वंचित है और पचहत्तर प्रतिशत घरों में, दिल्ली की बात है, पचहत्तर प्रतिशत घरों में शुद्ध जल का पहुँच का अभाव है। और इसी प्रकार इसने कहा कि भारत में जल संभर प्रबंधन का क्या महत्व है। हम जानते हैं कि भारत एक कृषि प्रधान देश है और भारत भारत का अड़तीस अड़सठ प्रतिशत क्षेत्रफल वर्षा सिंचित कृषि क्षेत्र भारत के फसल क्षेत्र का अड़तीस अड़सठ प्रतिशत है। शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्र के अंतर्गत शामिल विशाल क्षेत्र के साथ <clears throat> देश भर के वर्षा सिंचित क्षेत्रों में जल संभर प्रबंधन सबसे व्यवहार्य विकल्प है। जल संभर प्रबंधन सूखे और बाढ़ जैसी जो जो समस्या आती है, मैंने आपको पहले बताया था, अगर आपदा से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो आपको ये आपदा में क्या हो सकता है, बाढ़ भी हो सकती है, सूखा भी हो सकती है, भूकंप भी हो सकती है, चक्रवात भी हो सकती है। पहला फैक्ट तो ये ये याद रखना है, भारत विश्व के दस दस आपदा संवेदनशील देशों में से एक है, जो सबसे अधिक आपदा संवेदनशील देश है। भारत विश्व के दस सबसे अधिक आपदा संवेदनशील देशों में से एक है। आपको दूसरा फैक्ट क्या याद रखना है, अगर आपदा से रिलेटेड कुछ आता है तो एक याद रखें सुबू पाँच, सुबू सुबू बाच, ये मैंने कोड बना रखा है सुबू बाच, अड़सठ अठावन बारह आठ, अड़सठ अठावन बारह आठ। सूखे से भारत का क्षेत्रफल कितना प्रभावित है? अड़सठ प्रतिशत भूकंप से, अठावन प्रतिशत बाढ़ से, बारह प्रतिशत चक्रवात से, आठ प्रतिशत। इसी प्रकार अगर हम जल प्रबंधन करते हैं तो बाढ़ की समस्या का भी समाधान कर सकते हैं। दूसरा, सूखे की समस्या का बहुत सा क्षेत्र ऐसे है जैसे पश्चिमी राजस्थान, पश्चिमी यूपी, हरियाणा, वो सूखे से पीड़ित रहते हैं, प्रभावित रहते हैं, तो इसका समाधान भी निकाल सकते हैं। जल संभर प्रबंधन जल संसाधनों के प्रदूषण को नियंत्रित करने में सहायता कर सकता है, क्योंकि वर्षा के जल और पिघलने वाला हिम से उत्पन्न अपवाह का झील और नदी को प्रदूषित करने में अत्यधिक योगदान होता है। इसमें क्या कहा है, जो जल संभर प्रबंधन है ये जल संसाधनों के प्रदूषण को भी रोक सकता है। कैसे रोक सकता है? क्योंकि वर्षा का जल जब प्रवाहित होता है तो रास्ते में अपने साथ साथ जो अपशिष्ट हैं, गंदगी है, उसको लेकर नदी या झील में भी पहुंचा देता है, जिसके कारण क्या होता है, नदी और जलीय प्रदूषित हो जाती है। अगर जल, वर्षा जल को हम एक जगह पे घर में जहाँ पे वर्षा होती है वहीं प्रबंधन करते हैं तो इससे नदीय प्रदूषण और झील प्रदूषण को भी रोका जा सकता है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, चूँकि जल संभर सीमा राजनीतिक सीमाओं के अनुरूप नहीं होती, इसलिए इसका प्रबंधन इसके निचले क्षेत्रों में जल संसाधनों के संकट को कम करने में प्रत्यक्ष रूप से सहायक है। मतलब राजनीतिक सीमा मतलब इस जल संभर प्रबंधन करेंगे तो इससे नहीं, यह नहीं होगा कि सिर्फ यूपी की समस्या सोल्व होगी या बिहार की समस्या सोल्व होगी। अगर यूपी में सही से जल संभर प्रबंधन करते हैं तो इससे हरियाणा, पंजाब, यूपी, बिहार जैसे राज्यों में भी जल को संरक्षण को बढ़ावा मिलेगा। महाराष्ट्र के रालेगान सिद्धि गाँव में अगर आप एग्जाम्पल देना चाहते हैं, एक रालेगान सिद्धि गाँव है, वहाँ पर जो जल संभर प्रबंधन की सफलता उल्लेखनीय रही है। जल संभर प्रबंधन के माध्यम से निरंतर सूखे से ग्रसित गाँव को वर्तमान में जल की अधिशेष की स्थिति में ला दिया है। इसने आर्थिक गतिविधियों को प्रोत्साहित करने के साथ साथ महत्वपूर्ण पर्यावरणीय सामाजिक परिवर्तन करके गाँव और ग्रामीणों को आत्मनिर्भर बनाया है। एक संसाधन के रूप में जल सीमित मात्रा में विद्यमान है, लेकिन यह जीवित प्राणियों के अस्तित्व के लिए अपरिहार्य है। भारत में इसकी मांग और आपूर्ति के मध्य भारी अंतराल विद्यमान है। 2015 और 16 में भारत सरकार द्वारा आरंभ किए गए जल क्रांति अभियान में देश में प्रति व्यक्ति उपलब्धता के माध्यम से जल सुरक्षा सुनिश्चित करने हेतु जल संभर प्रबंधन मुख्य घटक है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। महासागरीय जल में, महासागरीय जल में तापमान के उतराव दर और अक्षांशीय वितरण के साथ ही इसके उत्तरदायित्व कारण बताने हैं। मान के चले ये हमारा हिंद महासागर है, इसके तापमान में जो गहराई के साथ साथ जो तापमान है उसमें बढ़ने घटने का क्या कारण है, और अक्षांशीय विस्तार, अगर ये हमारी कर्क रेखा है, विषुवत रेखा है, अगर ये कर्क रेखा है, अगर हम जो अक्षांशीय विस्तार यहाँ इस साइड जाएँगे या यहाँ पर जो जल है वहाँ पर जो तापमान में अंतर है और जो जल की गहराई में जाने पर जो अंतर आता है उसके क्या कारण है। महा इसमें क्या कहा है, महासागरीय जल में तापमान के उतराव दर मतलब जल की गहराई में जाने पर या जल के ऊपर आने पर तापमान में बदलाव आता है। अगर अक्षांशीय वितरण देखते हैं, कर्क रेखा के आसपास का जो जल है उसमें और जो जीरो डिग्री या ध्रुव के आसपास के जल में भी तापमान में के साथ जो परिवर्तन होता है उसके उत्तरदायित्व कारकों का उदाहरण हमको लिखना है। अगर हम देखें महासागरों के तापमान का जल का अध्ययन करें तो जल की वृद्ध मात्रा के संचलन, जल की वृद्ध मात्रा के संचलन, समुद्री जीवों के वितरण, लवणता जैसे अन्य गुणों का अध्ययन करने के लिए महत्वपूर्ण है। उनका जो तापमान का अध्ययन क्यों करते हैं हम, इससे क्या होता है, जल की वृद्ध मात्रा के संचलन, जल एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रहा है, समुद्री जीवों की वितरण मतलब कौन सा जीव कितने तापमान में रह सकता है, लवणता जैसे अन्य गुणों का अध्ययन करने के लिए महत्वपूर्ण है। महासागरीय जल के तापमान की इस विवरण पद्धति का दो प्रकार से अध्ययन किया जा सकता है। पहला है उतराव दर, मतलब क्या है, अगर ये तापमान, ये क्या नाम है, समुद्र है, तो एक नक्शा है इसका, ये ये पच्चीस से तीस किलोमीटर तक, पच्चीस से पैंतीस किलोमीटर तक और पैंतीस से हज़ार किलोमीटर तक, और हज़ार के बाद क्या आएगा, ऐसे सिंपल आएगा। इसमें वो क्या बताया है, महासागरीय जग महासागरीय जल के तापमान गहराई में प्रोफाइल से ज्ञात होता है कि बढ़ती हुई गहराई के साथ साथ तापमान किस प्रकार कम होता है। इसमें तीन श्रेणियां बनाई हैं, अगर वो जाते हैं त्रिस्तरीय पर त्रिस्तरीय प्रणाली में वर्णित किया गया है। प्रथम है, प्रथम परत है 20 डिग्री से 25 डिग्री तक तापमान रहता है। सेल्सियस के मध्य के तापमान के कारण उष्ण महासागरीय जल के शीर्ष परत को प्रदर्शित करता है। उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत यह परत वर्ष भर विद्यमान रहती है, लेकिन मध्य अक्षांशों में यह केवल ग्रीष्म ऋतु के दौरान विकसित होती है। इसमें क्या हुआ है, समुद्री जल के तीन परत बना दिया। पहली परत है जो समुद्र का जो ऊपरी 20 से 25 किलोमीटर का क्षेत्रफल है, समुद्री जो परत है, जो 20 से 25 मीटर मोटाई की जो परत है जल की, उसका तापमान 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। उसके बाद हज़ार किलोमीटर तक धीरे धीरे घटता है, मतलब 25 से हज़ार किलोमीटर की हज़ार मीटर की गहराई तक जलीय तापमान घटता है। उसके बाद जल का तापमान सामान्यतः सेम ही रहता है। ये तीन श्रेणियाँ बांटी गई हैं। जो ये श्रेणी है उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में लगभग वर्ष भर रहती है, क्योंकि वहाँ टेम्परेचर अधिक रहता है। दूसरा मध्य मध्यकालीन वो मध्य अक्षांश में यह परत सिर्फ ग्रीष्म ऋतु में रहती है, क्योंकि शीत ऋतु में तापमान ऊपर भी अधिक, ऊपर वाले क्षेत्र में भी अधिक हो जाता है। और जो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट हमारा ताप प्रवणता परत, इसको कहते हैं थर्मोकलाइन। यह द्वितीय परत है, द्वितीय परत है, प्रथम परत के नीचे स्थित होती है। इसमें ताप में तीव्र ह्रास की विशेषता पाई जाती है। हमने बताया कि एकदम यहाँ से 25 किलोमीटर से, एक मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ, ये यहाँ 25 मीटर की गहराई के बाद एकदम गिरावट आती है। 25 मीटर की गहराई के बाद एकदम गिरावट आती है, इसको कहते हैं थर्मोकलाइन, थर्मो थर्मोकलाइन परत। अगर ठीक है, ये दूसरी परत है, इसमें ताप में तीव्रता से हाथ ह्रास आता है। तीसरी परत अत्यधिक ठंडी होती है, इसका विस्तार गहरे समुद्र तल तक होता है। यहाँ तापमान लगभग स्थिर रहता है। ध्रुवीय क्षेत्रों में पृष्ठीय परत का जल जल का तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस के निकट होता है, इसलिए गहराई के साथ साथ तापमान में बहुत कम परिवर्तन होता है। आशा है आपको समझ में आ गया। अगर मैं आपको दोबारा समझाऊं एक बार, जो समुद्री, ये समुद्र मान के चलें, अगर आप 20 से 25 मीटर की गहराई तक जाएंगे, 20 से 25 मीटर की गहराई तक जाएंगे तो ग्रीष्मकाल में 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान होगा। अगर 25 से हज़ार मीटर की गहराई तक जाएंगे तो टेम्परेचर एकदम बहुत चार डिग्री तक आ सकता है, चार डिग्री सेल्सियस तक। उसके बाद हज़ार मीटर की गहराई के बाद समुद्र का जल लगभग समान ही रहता है और टेम्परेचर अत्यधिक कम होता है। ये इस, इसी प्रकार अगर हम समुद्री जल की लवणता देखें, 20 से 25 मीटर तक लवणता अधिक होगी, उसके बाद एकदम डिक्लाइन होगी, उसके बाद सेम ही रहेंगी। ये तीन पूर्ति हैं, चाहे वो थर्मोकलाइन में हो चाहे थर्मोहेलाइन। थर्मोकलाइन को टेम्परेचर रिलेटेड करते हैं और थर्मोहेलाइन लवणता से रिलेटेड होती है। जो ये तो हमने पढ़ दिया ऊर्ध्वाधर तापमान। अगर हम अक्षित देखें, मतलब अक्षांश के अनुसार सर तापमान में क्या बदलाव होता है, देखिए महासागरों के पृष्ठीय जल का औसत तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस होता है। यह भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हुए घटता है। ये तो सामान्य कॉमन सेंस की बात है, क्योंकि भूमध्य रेखा के आसपास सूर्य लंबवत दिखाई देता है और ध्रुवों के आसपास सूर्य लंबवत दिखाई नहीं देता। अक्षांशों में वृद्धि के साथ साथ तापमान में ह्रास की दर सामान्य से सामान्यतः आधा डिग्री प्रति अक्षांश होती है।
उत्तरी गोलार्ध में स्थित महासागरों में दक्षिण गोलार्ध की तुलना में अपेक्षाकृत उच्च तापमान दर्ज किया जाता है। क्षितिज तापमान वितरण को समतापी रेखाओं अर्थात एक समान तापमान के साथ जोड़ने वाली रेखाओं पर द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। जब तापमान उच्च होता है तब समताप रेखाओं के मध्य अंतराल कम होता है, इसके विपरीत होने पर अंतराल अधिक होता है। महासागरीय जल के तापमान को वितरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं? पहला कारक अक्षांश। हमने पढ़ लिया कि विषुवत रेखा के आसपास तापमान अधिक होता है समुद्री जल का। अगर आप दूसरे ध्रुव की तरफ जाते हैं तो तापमान कम होता है। दूसरी बात, जल और स्थल के बीच में अंतर। अगर जल का जल अधिक मात्रा में फैला हुआ है वहाँ तापमान में अधिक अंतर होने की संभावना कम होती है, लेकिन जहाँ जल और स्थल में अत्यधिक विषमता है वहाँ पर तापमान अधिक होता है। प्रचलित पवनें, अगर पवनें गर्म पवनें हैं तो वो जल के तापमान को बढ़ा देती हैं, अगर पवनें ठंडी हैं तो जल के तापमान को ठंडा कर देती हैं। महासागरीय धाराएँ भी इसी प्रकार से हैं। उष्ण कटिबंधीय उष्ण कटिबंधीय महासागरीय धारा ठंडे क्षेत्रों में तापमान को बढ़ा देती हैं और शीत धाराएँ उष्ण महासागरीय क्षेत्रों में तापमान को कम कर देती हैं। जिस प्रकार गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधारा है और इसी प्रकार जो लेब्राडोर वगैरह धाराएँ हैं वो ठंडी जलधाराएँ हैं और क्षेत्र में आकर तापमान को कम कर देती हैं। नेक्स्ट है हमारा इनक्लोज्ड यानी समुद्र यानी परिविष्ट समुद्र। निम्न अक्षांशों में परिविष्ट समुद्र खुले समुद्र की तुलना में अपेक्षाकृत अधिक गर्म होता है, जबकि उच्च अक्षांशों में बंद समुद्रों का तापमान खुले समुद्र की तुलना में कम होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, व्याख्या कीजिए कि पृथ्वी के आंतरिक भागों की संरचना को समझने के लिए भूकंपीय तरंगों का एक अप्रत्यक्ष स्रोत के रूप में किस प्रकार प्रयोग किया जाता है। देखो, अगर हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में कॉमन बताएँ, इसको तीन भागों में बांटा जाता है, भूपर्पटी, मेटल और क्रोड। भूपर्पटी, मेटल और क्रोड। 25 से 35 किलोमीटर तक भूपर्पटी और 35 से उनतीस सौ इक्यावन किलोमीटर तक क्रोड और मेटल, और जो उनतीस सौ इक्यावन से तिरसठ सौ के बीच में रहता है क्रोड। तीन भूपर्पटी हैं। इसकी संरचना के लिए हमको भूकंपीय तरंगों का क्या महत्व है, जो भूकंपीय तरंगों की गति के आधार पर ही हम भू आंतरिक भू संरचना को समझने समझ सकते हैं, क्योंकि भूकंपीय तरंगें ठोस क्षेत्र में अधिक तीव्र गति से गति करती है और दर जो द्रवित यानी द्रमित या प्लास्टिक क्षेत्र में कम गति से गति करती है। अगर देखें तो भूकंप के दौरान उत्पन्न भूकंपीय तरंगें पृथ्वी के आंतरिक भाग के विषय में जानकारी प्रदान करने वाले महत्वपूर्ण स्रोतों में से एक है। भूकंप भूकंपीय ऊर्जा को भूकंपीय तरंगों यानी पी और एस दो तरंगें ऐसी हैं जो पृथ्वी के अंदर से गुजरती है, इनको बॉडी वेव भी कहते हैं। और धरातलीय तरंगे एल ये सिर्फ सरफेस पर ही होती हैं। पी तरंगे प्राथमिक तरंगे हैं और भूकंपी तरंगों में सबसे अधिक तीव्र गति से चलने वाली तरंगे हैं। उसकी और ये सबसे पहले अभी अधिक केंद्र पर सबसे पहले पहुँचती हैं। ये तरंगे गैसीय, तरल, ठोस तीनों माध्यम में गुजरती हैं। अगर हम एस तरंगे की बात करें, ये द्वितीय तरंगे हैं, ये केवल ठोस ठोस क्षेत्र में ही गुजरती हैं। पी तरंगों के विपरीत ये तरल क्षेत्र में नहीं गुजर सकती, ना ही गैस में गुजर सकती। भूकंप के दौरान पी और एस तरंगे पृथ्वी के आंतरिक भाग से होते हुए सभी दिशाओं में प्रसारित होती हैं। पृथ्वी के आंतरिक भाग से गुजरने के दौरान उनके वेग में परिवर्तन आता है। मैंने आपको बताया है जिस प्रकार कह सकते हैं हम, अगर कोई तरंग पी तो चलो तीनों में से गुजरती है, अगर कोई तरंग एस तरंग किसी क्षेत्र में से नहीं गुजरती, इसका मतलब क्या है, वे क्षेत्र या तो तरल है या गैसीय अवस्था में है। यह यह ये क्या कहते हैं, ये अपेक्षाकृत सघन पदार्थों से अधिक तेजी से गमन करती हैं, इसलिए गहराई में वृद्धि के साथ साथ इनकी गति में भी वृद्धि होती है। असंगत रूप से उष्ण क्षेत्र भूकंपीय तरंगों की गति मंद कर देते हैं। ठोस की तुलना में द्रव माध्यम में इनकी गति अधिक मंद हो जाती है। पृथ्वी के भीतर पिघला हुआ द्रव्य क्षेत्र पी तरंगों की गति को मंद कर देता है और एस तरंगे इसमें गमन नहीं कर सकती। मैंने आपको बता ही दिया, जो पी तरंगे हैं वैसे तो तीनों क्षेत्रों में से गुजर गुजरती हैं, चाहे वो ठोस हो, चाहे वो द्रव्य हो, चाहे वो गैस हो, लेकिन ठोस में सबसे अधिक गति से गुजरती है, तरल में उससे कम गति से गुजरती है और गैस में बिल्कुल ही कम गति से गुजरती है। लेकिन एस तरंगे मात्र सिर्फ ठोस ही एक क्षेत्र से गुजर पाती हैं और ये द्रव्य और गैस से नहीं गुजर पाती। आंशिक रूप से पिघला हुआ क्षेत्र पी तरंगों को मंद और एस तरंगों को क्षीण या निर्बल कर सकता है। परिवर्तन के कारण परावर्तन के कारण तरंगे वापस लौट जाती हैं और अपवर्तन के कारण तरंगे विभिन्न दिशा में गमन करती हैं, जिसके फलस्वरूप भूकंपीय तरंगे पृथ्वी में वक्र अवस्था में गमन करती है। इसमें मैप के अनुसार समझाया गया है। ये क्या पृथ्वी है और ये क्या है जहाँ से जो भूकंप की तरंगे होती हैं। ये पी तरंग है और ये एस तरंगे हैं, लेकिन यहाँ आने के बाद उनतीस के बाद ये तरल अवस्था में आने के बाद जो एस तरंगे वो वो गमन नहीं कर पाती, एस तरंगे गमन नहीं कर पाती और पी तरंगे निकलती रहती हैं। तो ये क्या शैडो जोन बन जाता है, ये क्षेत्र, ये शैडो जोन है पी तरंग का और ये शैडो जोन है पूरा एस तरंग का, क्योंकि एस तरंगे इस क्षेत्र के बाद 105 से लेकर 145 डिग्री के क्षेत्र तक गमन ही नहीं करती।
मतलब क्या कहते, कह सकते हैं इसको? ए, देखो ये पृथ्वी है और ये इनका अधिकेंद्र है, यहाँ से निकली पी तरंगे, यहाँ से निकली एस तरंगे। देखो ये है तरल भाग, ये है तरल भाग, तो पी तरंग तो यहाँ से निकल जाती है और एस तरंग यहाँ से नहीं निकल पाती। तो मतलब यहाँ से, यहाँ के बाद एस तरंग नहीं निकल पाती, 105 डिग्री इसको कहते हैं। तो इसका मतलब ये पूरा जोन आपको मैं समझाने के लिए कह रहा हूँ, ये पूरा जोन क्या है, एस तरंगों का शैडो जोन है। लेकिन जो ये 105 से 145 डिग्री इसमें से पी तरंग नहीं गुजर पाती, तो ये पी तरंग का शैडो जोन है। तो कहने का मतलब पी तरंग का शैडो जोन का क्षेत्र कम है और एस तरंगों का शैडो जोन का क्षेत्र ज़्यादा है। शैडो जोन क्या होता है, वह क्षेत्र जहाँ से कोई तरंग गुजर नहीं पाती। तरल अवस्था में विद्यमान कोर द्वारा पी तरंगों से अपरिवर्तित होने के कारण छाया क्षेत्र का निर्माण होता है, शैडो जोन का निर्माण होता है। यह एस तरंगों को पूर्णतः अवरुद्ध कर देता है और भूकंपीय भूकंपीय भूकंप अधिकेंद्र से 105 डिग्री के अंतर्गत किसी भी दूरी पर पी और एस दोनों के तरंगों की समान, दोनों प्रकार की तरंगों का अभिलेखन करते हैं। 105 के बाद भूकंप लेखी अभिकेंद्र से 145 डिग्री से परे केवल पी तरंगों को ही अभिलेखित करता है। 105 तक दोनों आती हैं, 105 तक दोनों आती हैं और 145 के बाद केवल पी पी आती है। तो इसका मतलब क्या है, 105 के बीच में जो शैडो जोन है ये एस तरंग का है और 105 से 145 के बीच में पी तरंग भी नहीं जा सकती, ये पी का शैडो जोन है। एस तरंगों का छाया क्षेत्र पी तरंगों की छाया की तुलना में बहुत विस्तृत है। किसी भूकंप हेतु, किसी भूकंप हेतु मापे गए इन क्षेत्र, क्षेत्रों का ज्यामितीय विवरण, विस्तार और भारतीय पृथ्वी के आंतरिक भाग में प्रमुख सीमाओं की स्थिति, स्थिति गणना करने में सक्षम बनाता है। साथ ही पृथ्वी, साथ ही विभिन्न परतों के ठोस बनाम द्रव्य अभिलक्षण, यहाँ तक कि उनके भौतिक गुणधर्म में से कुछ के विषय में जानकारी प्रदान करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है उष्णकटिबंधीय और बाहिर उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के मध्य विभेदन। मैंने एक वीडियो डाली थी पहले, factual for trick, fact for UPSC prelims से संबंधित, उसमें क्या था, उष्णकटिबंधीय और शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात से संबंधित क्या अंतर है उसके बारे में मैंने डाला था। उष्णकटिबंधीय बहिर, बहिर् उष्णकटिबंधीय अर्थ है शीतोष्ण कटिबंधीय। ये फैक्चुअल क्वेश्चन है बिल्कुल ही।
देखते हैं उष्णकटिबंधीय चक्रवात, अगर आप कॉमन सेंस लगाएँ तो ये गर्म गर्म होते हैं, ये ठंडे होते हैं। पहले तो ये हो गया। दूसरी बात, चक्रवात हैं तो इन जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात है तापीय कारणों से होती है, यह अपनी ऊर्जा संग्रहण की गुप्त ऊष्मा से प्राप्त करता है। जो बहिर्उष्णकटिबंधीय चक्रवात है इनकी उत्पत्ति गतिकीय कारणों से होती है, जिसके अंतर्गत कोरियल्स बल्स और वायु राशि की गति सम्मिलित होती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात की वायु राशि के घनत्व पर निर्भर करती है। जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात है वो 10 डिग्री से 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच में उत्पन्न होते हैं और जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात है, जिसको हम बहिर्उष्ण कटिबंधीय चक्रवात भी कहते हैं, ये समुद्र ये भूमध्य रेखा के पैंतीस से पैंसठ डिग्री उत्तरी और दक्षिणी में विस्तृत होते हैं। और हमारा अगर आकार में देखें तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात अपेक्षाकृत छोटे होते हैं और ये शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात अपेक्षाकृत बड़े होते हैं। उष्णकटिबंधीय बारिश में टेम्परेचर के कारण वर्षा बहुत ज़्यादा होती है और इसमें वर्षा कम होती है। और उष्णकटिबंधीय में वर्षा कटिबंधीय चक्रवात में वर्षा वायु का वेग बहुत अधिक होता है और अपेक्षाकृत शीतोष्ण कटिबंधीय में वायु का वेग कम होता है। और उष्णकटिबंधीय चक्रवात का जीवन काल एक सप्ताह से अधिक नहीं होता, जबकि शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात का जीवन काल दो से तीन सप्ताह तक होता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात अपेक्षाकृत अस्थिर होते हैं, शांत नहीं होती। कोई केंद्र में इसमें इसमें उष्णकटिबंधीय उष्णकटिबंधीय चक्रवात में आई का निर्माण होता है, जो केंद्र में वायु शांत होती है और कोई वर्षा नहीं होती। और शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात में किसी आई का निर्माण नहीं होता। नेक्स्ट, और उष्णकटिबंधीय चक्रवात की दिशा पूर्व से पश्चिम होती है, लेकिन शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की दिशा पश्चिम से पूर्व होती है। मैंने आपको बताया ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद रखना आपको, और याद भी हो जाता है। देखो, साइज छोटा उष्णकटिबंधीय चक्रवात का होता है, दिशा पूर्व से पश्चिम होती है, ज़्यादा खतरनाक होता है क्योंकि हवा की तेज़ गति होती है। हमको पता है कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात में आई का निर्माण होता है, ये चक्रवात है, ये यहाँ आई का निर्माण होता है, यह बिल्कुल शांत क्षेत्र होता है। लेकिन शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात में इसका निर्माण नहीं होता, इसमें वाताग्र बनते हैं। अगर आपने ज्योग्राफी बेसिक तरीके से की है तो आप समझ सकते हो, वाताग्र शीतोष्ण चक्रवात में बनता है और आइज का निर्माण उष्ण कटिबंधीय चक्रवात में होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रायद्वीपीय भारत के वर्तमान अपवाह तंत्र को आकार देने वाली प्रमुख भूवैज्ञानिक घटनाएँ क्या थी? ये क्या कहते हैं, जो प्रायद्वीप भारत है, ये प्रायद्वीप भारत है, इसमें जैसे नर्मदा, ताप्ती, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, जो इसको कहते हैं अपवाह तंत्र प्रवाहित जल, और इसी वहीं से कहते हैं प्रायद्वीप भारत। इन नदियों को आकार देने वाली भूवैज्ञानिक घटना कौन कौन सी है? प्रायद्वीपीय अपवाह प्रतिरूप में भौगोलिक कारक क्या भूमिका निभाते हैं? अगर हम देखें भारतीय जल अपवाह तंत्र में अनेक छोटी बड़ी नदियाँ हैं। यह तीन प्रमुख भू आकृति इकाइयों वर्षा की प्राकृतिक लक्षणों का परिणाम है। प्रायद्वीप अपवाह प्रणाली हिमालयी अपवाह प्रणाली से पुरानी है, जो यहाँ प्रवाहित नदियों को प्रौढ़ावस्था नदी घाटियों के चौड़ा उथला होने से प्रमाणित होता है। तीन प्रमुख भूवैज्ञानिक घटनाओं ने प्रायद्वीप भारत के अपवाह तंत्र को आकार दिया है। तीन कौन कौन सी घटना हुई है जिसके कारण जो प्रायद्वीप भारत में इस नदी को, इस नदी तंत्र को बनाया है। पहली घटना है आरंभिक टर्सी आरंभिक टर्शियरी काल के दौरान प्रायद्वीप के पश्चिम पार्श्व का अवतलन धंसना, मतलब जैसे ये हिस्सा है एकदम धंस गया जिसके कारण नदी का प्रवाह इस साइड हो गया। कहने का मतलब क्या है, टर्सरी काल में टर्शियरी काल में प्रायद्वीप भाग के पश्चिमी भाग का नीचे धंसना, जिससे यह समुद्र तल से नीचे चला गया। सामान्यतः इससे मूल संभर के दोनों ओर नदियों की सममित योजना में विकृति उत्पन्न हो गई है। दूसरी बात, हिमालय में होने वाला प्रायथान प्रावधान के कारण प्रायद्वीप खंड के उत्तरी भाग का अवतलन हो गया। परिणाम स्वरूप भ्रंश द्रोणी का निर्माण हुआ। जो हिमालय का निर्माण हो रहा है इसके कारण क्या हुआ, प्रायद्वीप भारत का अवतलन हुआ, उत्तरी भाग का तो अवतलन हुआ और नीचे के ये प्रायद्वीप भाग में भ्रंश जैसी आकृतियों का निर्माण हुआ। नेक्स्ट हमारा है, इसी काल में प्रायद्वीप खंड उत्तर पश्चिम दिशा से पूर्व पश्चिम दिशा में, उत्तर पश्चिम दिशा से मतलब उत्तर पश्चिम दिशा से पूर्व दक्षिण दिशा की ओर झुक गया। ये दिशा क्या है, उत्तर पश्चिम दिशा से दक्षिण पूर्व दिशा की ओर झुक गया, जिसके कारण प्रवाह का बंगाली खाड़ी और जो प्रवाह की दिशा है बंगाली खाड़ी और उन्मुख हुई। तीन घटनाएँ कौन कौन सी है? नंबर एक तो टर्सरी काल टर्शियरी काल में पश्चिमी भाग का धंसना, दूसरा हिमालय का उत्थान जिसके कारण भ्रंश बनती है, तीसरा जो प्रायद्वीप खंड का जो दिशा है नहीं उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर होने के कारण अपवाह बंगाली खाड़ी में हो गया। आगे पढ़ते हैं, प्रायद्वीप नदी प्रणाली में विद्यमान विभिन्न भौगोलिक कारकों के कारण विभिन्न भिन्न भिन्न जल प्रवाह प्रतिरूपों का अनुसरण करती है। जिस प्रकार क्या कहते हैं, नर्मदा और तापी नदियों की रिफ्ट घाटियाँ के, के अत्यधिक विभंजित भ्रंशित स्थलाकृति युक्त होने के कारण समकोणीय जल, मतलब क्या है, नर्मदा और ताप्ती भ्रंश घाटियों में से प्रवाहित होती हैं।
नेक्स्ट है विस्तृत बेसाल्ट निर्मित दक्कन के पठार के पृष्ठ जिसकी ढाल कम है। इसमें नदी चैनल स्थलाकृति की ढलान का अनुसरण करता है। ये चंबल सोन जैसी नदियों के संदर्भ में देखा जा सकता है। अमरकंटक पठार, रांची पठार आदि जैसे निम्न उच्च भूमि क्षेत्र एरिया प्रवाह प्रतिरूप का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट हमारा पश्चिमी तटीय मैदान समांतर जल अपवाह प्रतिरूप का निर्माण करते हैं, जहां पश्चिमी घाट से उत्पन्न होती है और पश्चिम की ओर सीधे प्रवाह मार्ग में अपवाहित होती है। इसके उदाहरण हैं शरावती, नेत्रवती और मांडवी नदी। गोदावरी, कृष्णा, कावेरी जैसी पूर्व की ओर प्रवाहित होने वाली नदियां दुराकृतिक जल प्रवाह प्रतिरूप विकसित करती हैं। इस प्रकार विभिन्न भौगोलिक विशेषताओं जैसे मैदानों, निम्न उच्च भूमियों, पठारों के परिणाम स्वरूप प्रायद्वीप भारत में मिश्रित प्रकार के जल प्रवाह प्रतिरूप विकसित हुए हैं। दोस्तों धन्यवाद। हमने इस वीडियो में पांच क्वेश्चन किए हैं, अगली वीडियो में पांच से आगे शुरू करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर कोई सुझाव है तो कमेंट में लिखें। अगर आप ताकि आप मेरे साथ यूपीएससी और यूपीपीसीएस की प्री और मेंस में भागीदार और सहयोगी बन सके। धन्यवाद दोस्तों।